हे दोस्तों, स्वागत है आप सबका। मैं Rahul, digital marketing expert, motivational speaker, founder of voxmediasolutions.com। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, आप free में दोस्तों अपने बिजनेस के लिए मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आप एक बिजनेसमैन है, आप एक एंटरप्रेन्योर है, आपका कोई लोकल बिजनेस है और दोस्तों आप अपने बिजनेस के लिए free में मोबाइल एप्लीकेशन बनाना सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको step by step complete guide करने वाला हूँ कि आप अपने बिजनेस के लिए दोस्तों एक free में मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं, आप उसके लिए होस्टिंग कैसे ले सकते हैं, कौन से थीम आप चूज कर सकते हैं और कैसे दोस्तों कंप्लीटली अपना एक मोबाइल एप्लीकेशन बना के उसको आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दोस्तों कंप्लीट गाइड करने वाला हूं। तो दोस्तों अगर आप भी सीखना चाहते हैं कि आप अपने बिजनेस के लिए free में मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों अगर आपको ऐसे वीडियोस लगातार देखने हैं, अगर आपको Digital Marketing सीखनी है, मोटिवेशनल वीडियो देखने हैं या बिजनेस रिलेटेड वीडियोस लगातार देखने हैं तो चैनल अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे जो आपको रेड बटन का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उस पर क्लिक कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो बेल आइकन का बटन आएगा उस पर भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलता रहे।
तो चलिए दोस्तों, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि आप अपने बिजनेस के लिए free मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं और दोस्तों free मोबाइल एप्लीकेशन बना के आप अपने बिजनेस को इजीली मैनेज कर सकते हैं। दोस्तों free मोबाइल एप्लीकेशन बनाने के लिए सबसे पहले आपको गूगल में विजिट करना है और गूगल में विजिट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर टाइप करना है मेक free ऐप्स और उसके बाद दोस्तों आपको सर्च बटन पर क्लिक कर देना है। सर्च बटन पर दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे गूगल के अंदर आपके सामने बहुत सारी वेबसाइट्स आ जाएंगी जिनकी मदद से दोस्तों आप अपना free मोबाइल एप्लीकेशन बना सकते हैं। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं गूगल के अंदर आपके सामने बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं जिनकी मदद से दोस्तों आप अपना free मोबाइल एप्लीकेशन बना सकते हैं और आप अपने बिजनेस को इजीली मैनेज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आज मैं आपको जिस प्लेटफॉर्म की मदद से या जिस वेबसाइट की मदद से मैं आज आपको free मोबाइल एप्लीकेशन बनाने से, बना के सिखाने वाला हूं उसका नाम है दोस्तों एपीफाई। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं एपीफाई डॉट कॉम का जो Official website का लिंक है वो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो अगर दोस्तों आपको एपीफाई डॉट कॉम की मदद से free मोबाइल एप्लीकेशन बनाना है तो इसका जो Official website का लिंक है इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। लिंक पे दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करेंगे एपीफाई डॉट कॉम का जो Official website है वो आपके सामने इस प्रकार से खुल जाएगा। यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं एपीफाई डॉट कॉम का Official website आपके सामने खुला हुआ है और यहाँ पे दोस्तों आप पढ़ सकते हैं app builder to make your first app without coding. आप बिना किसी कोडिंग के आप यहाँ पे अपना free मोबाइल एप्लीकेशन बना सकते हैं और आप उसको अपने एंड्रॉयड के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, आप आईफोन के अंदर के लिए भी बना सकते हैं और थ्री स्टेप्स के अंदर आपको स्टेप बाय स्टेप आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन को यहाँ पे कंप्लीट करना है। तो अब दोस्तों हम भी यहाँ पे एक मोबाइल एप्लीकेशन बना लेते हैं, लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहूँगा। अगर दोस्तों आप एपीफाई डॉट कॉम की मदद से free एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं तो जैसे कि मैं आपको हर बार बोलता हूँ, आप इसके बारे में थोड़ी सी पहले पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन पढ़ लीजिएगा कि एपीफाई डॉट।
पे आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं, कौन-कौन से फीचर और कौन-कौन से फंक्शंस हैं, कौन-कौन से टूल्स हैं जिनकी मदद से दोस्तों आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन यहाँ पे free में बना सकते हैं। आप उसको मोनेटाइज भी कर सकते हैं या नहीं, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप एपीफाई डॉट कॉम के बारे में सबसे पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद ही आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन यहाँ पे बनाइए ताकि इजीली आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन को बना पाएंगे। एक और चीज़ दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो आप वीडियो देख रहे हैं ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, कोई पेड वीडियो नहीं है। ये वाला जो वीडियो है वो सिर्फ और सिर्फ आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है, आपकी नॉलेज के लिए है कि आप अपने बिजनेस के लिए free में मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपने पूरी की पूरी इन्फॉर्मेशन पढ़ ली होगी। इन्फॉर्मेशन पढ़ने के बाद दोस्तों अब आप स्टेप बाय स्टेप एक मोबाइल एप्लीकेशन यहाँ पे बना लेते हैं। तो मोबाइल एप्लीकेशन बनाने के लिए दोस्तों आपको मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगा। सबसे पहले दो एपीफाई डॉट कॉम आप यहाँ पे देख रहे हैं, इसके अंदर आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे ज्वाइन और लॉगिन का बटन दिख रहा होगा। तो मैंने ऑलरेडी इस, जो ऐप, मोबाइल एप्लीकेशन की वेबसाइट है इसको मैंने ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा है। तो आप भी यहाँ पे एक बार इसको ज्वाइन कर लीजिए और ज्वाइन करने के बाद दोस्तों आप अपने अकाउंट को यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए। तो मैं भी अपने अकाउंट को यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। अकाउंट लॉगिन करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएट योर free app वाला जो आपको बटन दिख रहा है, इस वाले बटन पे दोस्तों आपको क्लिक करना है। बटन पे दोस्तों आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा जिसके अंदर आपसे कुछ सवाल पूछे जाएंगे आपके बिजनेस के बारे में, जो आपके बिजनेस के लिए आपको एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाने में आपकी हेल्प करेंगे। यहाँ पे सबसे पहला सवाल आपसे पूछा जा रहा है दोस्तों, एंटर योर बिजनेस नेम। तो आपका जो भी बिजनेस है जिसके बारे में भी आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन बनाना चाहते हैं उस बिजनेस का नेम आप यहाँ पे एक बार डाल दीजिए। तो मैं दोस्तों यहाँ पे मेरा बिजनेस का नाम है वॉक्स मीडिया सॉल्यूशन, तो मैं यहाँ पे वॉक्स मीडिया सॉल्यूशन एक बार डाल देता हूँ। और उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, वॉक्स मीडिया सॉल्यूशन आपने डाला और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं नेक्स्ट वाला बटन आपको दिख रहा होगा, तो नेक्स्ट वाले बटन पे आपको क्लिक करना है। नेक्स्ट वाले बटन पे आप दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे दोबारा से आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा और उसके अंदर भी दोस्तों आपको कुछ सवाल पूछे जाएंगे। वैसे आपसे सवाल नहीं, यहाँ पे एक कैटेगरी चूज करने के लिए बोला जाएगा। यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं दोस्तों choose category that fits best, यानी कि आपके बिजनेस के लिए जो भी कैटेगरी फिट बैठती है वो आपको यहाँ पे चूज करनी है। सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी कैटेगरीज आपको दी गई है। तो जिस भी कैटेगरी के लिए दोस्तों आपको अपना मोबाइल एप्लीकेशन यहाँ पे बनाना है वो कैटेगरी आप यहाँ पे चूज कर लीजिए। मैं आज अपने बिजनेस के लिए यहाँ पे एक मोबाइल एप्लीकेशन बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पे बिजनेस चूज करूंगा। अगर आपका कोई और तरीके का आप मोबाइल एप्लीकेशन बना रहे हैं किसी और कैटेगरी के लिए तो आपको यहाँ पे बहुत सारी कैटेगरीज दी गई है, उनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं बिजनेस के लिए बना रहा हूँ तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, बिजनेस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। बिजनेस वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आप, आप यहाँ पे अपना जो कलर है मोबाइल एप्लीकेशन का उसका आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन आपको दिए गए हैं। पहला आप लाइट कलर चूज कर सकते हैं। लाइट कलर के अंदर दोस्तों आपको यहाँ पे दो, यहाँ पे छह ऑप्शन आपको दिए गए हैं। और दूसरा दोस्तों आप डार्क ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं। डार्क ऑप्शन के अंदर भी दोस्तों आपको वैसे ही सेम टू सेम छह ऑप्शन आपको दिए गए हैं जिनके अंदर आपको सारे के सारे कलर ऑप्शन यहाँ पे मिलते हैं। तो मैं यहाँ पे लाइट कलर चूज कर लेता हूँ और लाइट कलर में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पहला ये वाला जो कलर है वो काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो मैं इसी कलर पे क्लिक कर देता हूँ।
कलर पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं कि एक और नया पेज इस प्रकार से खुल गया होगा, जिसके अंदर दोस्तों आपको ये सेलेक्ट करना है कि आप किस डिवाइस के, के लिए आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन बनाना चाहेंगे। आप एंड्रॉयड के लिए बना रहे हैं या फिर आईफोन के लिए बना रहे हैं। तो जिस भी डिवाइस के लिए आप अपना मोबाइल एप्लीकेशन बना रहे हैं वो डिवाइस आपको यहाँ पे चूज़ करनी है। मैं आज यहाँ पे एंड्रॉयड के लिए बना रहा हूँ तो एंड्रॉयड एंड्रॉयड वाले ऑप्शन पर मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। एंड्रॉयड ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके सामने कस्टमाइज योर ऐप वाला जो पेज है वो आपके सामने खुल गया है, यानी कि करीब करीब आपका जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो यहाँ पे देखिए रेडी हो गया है। और यहाँ पे दोस्तों आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन का प्रीव्यू भी देख सकते हैं। देखिए वॉक्स मीडिया सोल्यूशन और ये फ़ोन का एक डिज़ाइन है और इसके अंदर दोस्तों आप देख सकते हैं कि चार पांच पेजेस मेरे पास सामने आ रहे हैं, जैसे अबाउट अस वाला आ रहा है, वेबसाइट वाला है, कॉल वाला आ रहा है, इंक्वायरी और कॉन्टैक्ट अस वाला जो पेज है वो मेरे सामने आ रहे हैं। तो इस प्रकार से दोस्तों वैसे आपका मोबाइल एप्लीकेशन रेडी हो गया। लेकिन दोस्तों आप अगर आप यहाँ आप यहाँ से चाहें तो इस मोबाइल एप्लीकेशन को यहाँ से कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं। तो मैं आपको थोड़ा बहुत बता देता हूँ कि आप कैसे अपने मोबाइल एप्लीकेशन को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं हेडर को आप किस प्रकार से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। हेडर के अंदर दोस्तों अगर आपको वॉक्स मीडिया सोल्यूशन की जगह अगर आपको और कुछ टेक्स्ट डालना है तो देखिए इस प्रकार से आप यहाँ पे टेक्स्ट डाल सकते हैं और अगर आपको नहीं डालना तो आप यहाँ पे छोड़ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप यहाँ पे फ़ॉन्ट चेंज करना चाहें तो फ़ॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट साइज चेंज करना चाहें तो देखिए टेक्स्ट साइज भी आप यहाँ पे इस प्रकार से देखिए चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आपको बैकग्राउंड कुछ कलर्स वगैरह लगाने हैं तो आप बैकग्राउंड कलर लगा सकते हैं। अगर आपको टेक्स्ट वगैरह कुछ लिखना है तो टेक्स्ट वगैरह का कलर भी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको लेआउट कैसा चाहिए, लेआउट के अंदर भी आपको कोई चेंजेस करने हैं तो आप देखिए लेआउट के चेंजेस भी आप कर सकते हैं, फॉन्ट्स वगैरह आप यहाँ पे बना चेंज कर सकते हैं। उसके बाद अगर आपको पेज के फॉन्ट्स वगैरह में कुछ चेंजेस करने हैं, कलर्स वगैरह में चेंज करने हैं तो आप पेज के चेंजेस भी कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों दोबारा से आपको यहाँ पे हेडर पे क्लिक करना है। हेडर पर चेंजेस करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आप अपने जो आपका मोबाइल एप्लीकेशन है उसका लेआउट आपको कैसा दिखाना है उसको भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस प्रकार का आपको चाहिए तो आप इस प्रकार का चूज़ कर सकते हैं और साइड आउट का आपको चाहिए कि साइड में आपके जो मेन्यूज हैं वो साइड में दिखने चाहिए तो आप ये वाला चूज़ कर सकते हैं। बॉटम में चाहिए तो आप बॉटम वाला चूज़ कर सकते हैं कि आपके जो मेन्यूज़ हैं वो यहाँ पे देखिए बॉटम में दिखनी चाहिए तो इस प्रकार से भी आप चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे आपने ऐप के एलिमेंट्स आप चेक कर सकते हैं, ऐप के एलिमेंट्स आप चेंजेस कर सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पे ऐप आइकॉन लगा सकते हैं। ऐप आइकॉन लगाने के बाद दोस्तों अगर आप चाहें तो उसका बैकग्राउंड वगैरह चेंज कर सकते हैं, ऐप स्क्रीन वगैरह चेंज कर सकते हैं। और उसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको और भी इन्फॉर्मेशन चेंज करनी है, यहाँ पे जैसे बिजनेस नेम चेंज करना है तो आप यहाँ पे बिजनेस नेम भी चेंजेस कर सकते हैं। जो भी आपको चेंज करना है वो इस प्रकार से आप इजीली चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो पूरी तरह से यहाँ पे कस्टमाइज हो गया अभी। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए दोस्तों आप यहाँ पे सेव एंड कंटिन्यू वाला ऑप्शन आपको दिख रहा है, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो आपका मोबाइल एप्लीकेशन है उसका प्रोसेस यहाँ पे चल रहा है और आपका मोबाइल एप्लीकेशन रेडी हो रहा है। कुछ टाइम आपका ये लेगा, उसके बाद दोस्तों आपका मोबाइल एप्लीकेशन यहाँ पे रेडी हो जाएगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं टेस्ट योर ऐप, और आपको ऐप डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे अभी लिंक आ जाएगा।
देखिए दो मिनट का कम से कम आपसे टाइम मांगा जा रहा है। दो मिनट के बाद आपका जो मोबाइल एप्लीकेशन है वो रेडी हो जाएगा और आप उसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। अभी आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसको डाउनलोड करने के लिए दोस्तों आप यहाँ पे देखिए आपके सामने एक स्कैन कोड आ गया होगा और इस स्कैन कोड को आप वैसे सीधा स्कैन करके भी आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए प्रोसेस आपको यहाँ पे दिखा रहा है। इस प्रोसेस की मदद से आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको सबसे इजी मेथड चाहिए तो आप सीधा क्या करिए, लिंक को कॉपी करिए और लिंक को कॉपी करके आप इसको व्हाट्सएप के थ्रू आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन में भेज लीजिए और उसके बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल एप्लीकेशन को ईजिली डाउनलोड कर सकते हैं और अपने बिजनेस को दोस्तों आप फ्री मोबाइल एप्लीकेशन की मदद से मैनेज कर सकते हैं।
दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आपने स्टेप बाय स्टेप दोस्तों ये भी सीख लिया होगा कि आप अपने बिजनेस के लिए दोस्तों फ्री में मोबाइल एप्लीकेशन कैसे बना सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक बटन जरूर प्रेस कर दीजिएगा और साथ ही साथ दोस्तों मेरा वीडियो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स तक भी जरूर शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड अगर आपको कोई swaljawab है तो आप हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए दोस्तों आप हमें वो भी नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। दोस्तों वीडियोस लगातार देखने के लिए और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आपका सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूं दोस्तों आपका एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।